आज स्वास्त के मांग पर आगास सफाई का होना है और बात करेंगे हम आप से कि क्यूं जरूरी हाथ धूना है निरंतर घुमते किटाणू आसपास हाथों पर जो आ जाते हैं और चले जाते हैं शरीर में जब हम खाना खाते हैं क्या आप सब लोग जानते हैं ये किटाणू हमें कितना सताते हैं कभी दस्त कभी अन्य बिमारियां हमारे शरीर में फैलाते हैं परिवर्तन नियम है जीवन का नियम अब नया बनाएंगे हाथ धूएंगे मिलकर सब और किटाणू को हम मिलकर हराएंगे आज स्वास्त के मांग पर आगाज सफाई का होना है चलिए अब जानते हैं वो तीन चरण जो बताएंगे हाथों को कैसे धूना है पहला दस सेकेंड तक साबून को हर बार मलेंगे हाथों के कोने कोने में आप दूसरा हाथों को रगड कर उंगलियों के बीच की जगा और नाखुनों को भी करेंगे साफ तीसरा फिर साफ चलते पानी में धोलेंगे अच्छे जहाथ आज स्वास्थ के मांग पर आगाझ सफाई का होना है जानेंगे हम ये सब के हाथों को कब-कब धुना है वैसे तो हाथों को साफ रखना ज़्रूरी होता है हर बार लेकिन हाथ धोना है आवशक इन सभी समय पर खास जैसे खाना खाने, बनाने या खिलाने से पहले, शौच करने के बाद और बच्चो को साफ करने के बाद परिवर्तन नियम है जीवन का, नियम अब नया बनाएंगे, धुयेंगे हात खाने से पहले और तब भी जब खाना खिलाएंगे यही नहीं ये भी रखेंगे याद के हाथ धूने हैं शौच करने के बाद स्वस्त जीवन के लिए ये आदत भी अपनाएंगे बच्चों को जब भी करेंगे साफ साथी धूएंगे अपने हाथ